Class number 57 genic interactions part 2। Last video में हम लोगों ने जीनिक इंटरेक्शन पार्ट 1 में देखा था कि कुछ किस तरह से कुछ जीन्स आपस में इंटरेक्ट करके एक नया ही फिनोटाइप प्रोड्यूस करते हैं। आज हम उसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट इंटरेक्शंस देखेंगे। एक बार मैं समराइज करना चाहूँगा सब कुछ लास्ट वीडियो को। जीनिक इंटरेक्शंस दो टाइप के होते हैं, इंट्राजेनिक और intergenic interactions. इंट्राजेनिक एक ही जीन के अंदर और इंटरजेनिक दो जीन्स के बीच में। इंट्राजेनिक को आप कहते हो एलिलिक और इंटरजेनिक को कहते हो नॉन allelic interactions. इंट्राजेनिक में हम लोगों ने incomplete dominance, co dominance, multiple alleles, lethal genes और pleiotropy को देखा था। और इंटरजेनिक के अंदर हम लोगों ने कॉम्प्लीमेंट्री जीन्स और एपिस्टेसिस, एपिस्टेसिस भी दो टाइप, डोमिनेंट और रिसेसिव या सप्लीमेंट्री जीन्स कहते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने इनकम्प्लीट डोमिनेंस और को डोमिनेंस के बारे में कंप्लीटली स्टडी की थी। एक बार हम फटाफट इनकम्प्लीट डोमिनेंस के तीनों एग्जांपल्स समराइज करते हैं। मिराबिलिस जलापा, एंटीरिनम मेजस और एंडलूशियन फाउल्स। और को डोमिनेंस में हमने देखा था AB blood group, roan colour in cattles और सिकल सेल ट्रेट। आज हम लोग इसके आगे के इंटरेक्शंस की स्टडी करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ नॉर्मल क्रोमोसोमल स्टडी की बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि homologous chromosomes किसे कहते हैं। आप इस डायग्राम को देखिए, इस डायग्राम में आपको दो क्रोमोसोम्स दिख रहे होंगे। इन क्रोमोसोम्स का आप लेंथ देखिए और लेंथ के साथ साथ देखिए आप इनका सेंट्रोमियर का position, exact same centromere position और एग्जैक्ट सेम लेंथ। इस पे हम लोगों ने दो अलील्स या जीन्स शो कर रखे हैं। एक है जीन ए, यहाँ देखिए आप कैपिटल ए और स्मॉल ए, चाहे अलील्स डिफरेंट हो लेकिन जीन्स सेम हो। Capital B small b, genes same है, अलील्स डिफरेंट है, लेकिन आप इन जीन्स का लोकेशन देखिए, कैपिटल ए और स्मॉल ए का लोकेशन देखिए आप, एग्जैक्ट सेम लोकस है सेम जीन ए का। जीन बी की मैं बात करूं तो उसका भी लोकस एग्जैक्ट वही है जो उसके करस्पॉन्डिंग अलील का है। तो homologous chromosomes उन क्रोमोसोम्स को कहते हैं जिनका लेंथ, उनका सेंट्रोमियर का पोजीशन और उनके ऊपर जो जीन्स लोकेटेड है उनका लोकस भी क्या हो, सेम, उसे हम कहते हैं homologous chromosomes. तो हमारे पास में हर क्रोमोसोम का एक homologous क्रोमोसोम होता है। जैसे ह्यूमन बींग्स में अगर 46 क्रोमोसोम्स है यानी 23 पेयर्स, 23 पेयर्स में हर पेयर में दो दो homologous क्रोमोसोम होंगे। उनमें से एक क्रोमोसोम आपको मिलेगा अपने फादर से और दूसरा मिलेगा आपको अपनी मदर से, यानी पैटर्नल होमोलोग जो आपको फादर से मिलता है और मैटरनल होमोलोग जो आपको अपनी मदर से मिलता है। इन्हें कहते हैं हम homologous chromosomes. Similar in length, gene का पोजीशन और सेंट्रोमियर का लोकेशन।
जीन्स का पोजीशन homologous chromosomes पे सेम रहता है। हाँ, जीन्स का एलील्स सेम भी हो सकते हैं या फिर डिफरेंट भी हो सकते हैं। अब ये एक फोटो देखिए, इस फोटो में आपको क्लियर दिख रहा होगा कि किस तरह से सेंट्रोमियर का पोजीशन इन दोनों क्रोमोसोम्स में सेम है। सेंट्रोमियर का पोजीशन सेम होने की वजह से आप इनके शॉर्ट आर्म्स देखिए, ये शॉर्ट आर्म्स कहते हैं क्रोमोसोम्स के, इनके शॉर्ट आर्म्स का लेंथ देखिए आप, और ये लॉन्ग आर्म्स है, इनके लॉन्ग आर्म्स का लेंथ देखिए। तो शॉर्ट आर्म्स और लॉन्ग आर्म्स दोनों आर्म्स का जो रेशियो है वो भी सेम आएगा क्योंकि सेंट्रोमियर का पोजीशन दोनों का सेम है। नॉर्मली एक जीन के दो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं जिनको हम कहते हैं एलीलोमॉर्फ्स, और ये दोनों अलग अलग क्रोमोसोम्स पे मौजूद रहते हैं और उन्हीं दो अलग अलग क्रोमोसोम्स को हम कहते हैं homologous chromosomes. तो ध्यान रखिएगा, एक जीन के केवल दो अलील्स हैं और एक क्रोमोसोम पर केवल एक अलील प्रेजेंट रहता है, उसी को हम कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट इंटरेक्शंस की तरफ बढ़ते हैं। अपना अगला इंटरेक्शन है multiple alleles. अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा कि एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए एक ही जीन रिस्पॉन्सिबल होता है और एक जीन में होते हैं दो अलील्स। नाम क्या है? multiple alleles, यानी कि मल्टीपल यानी ज्यादा अलील्स। एक कैरेक्टर के लिए अगर दो से ज्यादा अलील्स रिस्पॉन्सिबल हो तो उसे हम कहते हैं multiple alleles. नॉर्मली एक कैरेक्टर के लिए दो ही अलील्स या फिर एक जीन जिसके दो अलील्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ही जीन के दो से ज्यादा अलील्स रिस्पॉन्सिबल होंगे। लेकिन देखिए यहाँ पर समझिए इस बात को अच्छे से, नॉर्मली हमने पहले भी कहा है कि एक सिंगल क्रोमोसोम पर एक ही अलील प्रेजेंट हो सकता है, चाहे मल्टीपल अलील्स के केस में दो से ज़्यादा अलील्स होते हैं किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए, लेकिन एक इंडिविजुअल में हमेशा दो ही अलील्स रहेंगे और एक क्रोमोसोम पर हमेशा एक ही अलील रहेगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ इस बात को कि नॉर्मली एक कैरेक्टर के लिए एक जीन या दो अलील्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लेकिन multiple alleles में दो से ज़्यादा अलील्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। बट multiple alleles के केस में भी एक इंडिविजुअल में आपको दो ही अलील्स मिलेंगे और एक क्रोमोसोम पर आपको केवल एक ही अलील मिलेगा। क्लियर? जो multiple alleles वाला कंसेप्ट है ये चलता है पॉपुलेशन के अंदर, किसी gene pool में, किसी पॉपुलेशन के अंदर एक जीन के तीन अलग अलग अलील्स या तीन से ज्यादा अलग अलग अलील्स प्रेजेंट होंगे, लेकिन एक इंडिविजुअल में नॉर्मली दो ही अलील्स प्रेजेंट हो सकते हैं क्योंकि homologous chromosomes दो ही होते हैं। multiple alleles में एक क्वेश्चन है आपके लिए कि एक मल्टीपल अलील में एक गैमीट में कितने अलील्स एक ही जीन के प्रेजेंट होते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए और अच्छे से इस क्वेश्चन के बारे में सोच के मुझे आंसर बताइए।
अगर इसके आंसर की मैं बात करूं तो देखिए ये बात क्वेश्चन है एक सिंगल गैमीट का, वो एक सिंगल गैमीट की बात कर रहा है। देखिए एक गैमीट में homologous chromosomes का जो पेयर रहता है उसमें से कितने क्रोमोसोम्स आते हैं? केवल एक। तो अलील भी कितना मूव करेगा? केवल एक। एक गैमीट में एक होमोलोगस पेयर का एक ही क्रोमोसोम रहता है और एक क्रोमोसोम पर केवल एक ही अलील होता है, इसलिए एक गैमीट में केवल एक ही अलील प्रेजेंट होगा। मल्टीपल अलील्स या दो अलील्स जो एक ही जीन के हैं वो एक गैमीट में कभी भी प्रेजेंट नहीं हो सकते, और अगर ऐसा है तो वो म्यूटेशन है, तो वो म्यूटेशन है। मल्टीपल अलील्स जो होते हैं वो एक ही लोकस पे प्रेजेंट होते हैं, अलग अलग लोकस पे प्रेजेंट होते हैं, ये भी एक क्वेश्चन है। देखिए नॉर्मली एक अलील का homologous chromosomes पर जो लोकस रहता है वो फिक्स रहता है। एक नॉर्मल जीन जिसमें दो अलील्स रहते हैं दोनों का लोकस क्या रहेगा? सेम। लेकिन मल्टीपल अलील्स में हम कह रहे हैं कि more than two alleles are present, तो वो जो दो डिफरेंट डिफरेंट अलील्स हैं क्या उनका लोकस सेम रहेगा या अलग रहेगा? बिल्कुल देखिए क्रोमोसोमल स्टडी जो हमने अभी किया हम उससे बिल्कुल डिनाई नहीं कर रहे, हम अपना लॉजिक चेंज नहीं करेंगे। अलील्स चाहे मल्टीपल हो लेकिन एक इंडिविजुअल में जैसा हमने बोला दो ही अलील्स प्रेजेंट रहेंगे, एक गैमेट में एक ही अलील प्रेजेंट रहेगा, एक क्रोमोसोम पर एक ही अलील प्रेजेंट रहेगा, तो यस इनकी लोकस क्या रहेगा? सेम, इनका लोकस डिफरेंट हो नहीं सकता। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग मल्टीपल अलील्स में। मल्टीपल अलील्स में देखिए क्वेश्चन आते हैं neet के एग्जाम में, आपसे पूछ लिया जाएगा कि एक जीन के अगर n number of alleles हैं तो आपसे पूछेंगे कि बताइए कि इस केस में कितने जीनोटाइप्स बन सकते हैं। वो n का मतलब 3 भी हो सकता है, 4 भी हो सकता है या 5 भी हो सकता है। हम अलग अलग एग्जाम्पल्स देखेंगे आगे बढ़ के, बट आपको यहाँ पे मैं एक शॉर्ट फॉर्मूला याद करवा देता हूँ कि अगर n number of alleles हैं एक जीन में और आपसे पूछा जाए कि कितने जीनोटाइप्स बनेंगे तो आप फॉर्मूला लगाएगा n n plus 1 divided by 2, यानी n को मल्टीप्लाई करना है n plus 1 से और उस पूरे नंबर को डिवाइड करना है आपको 2 से, और n है यहाँ पर number of alleles. For example देखते हैं हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था कि को डोमिनेंस के अंदर एक एग्जाम्पल था AB blood group. उस AB blood group के अंदर जो को डोमिनेंस का एग्जाम्पल है, ABO blood group system के अंदर कितने अलील्स होते हैं? 3, यानी n का वैल्यू यहाँ पर क्या हो गया? 3। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो अगर 3 अलील्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं तो नंबर ऑफ जीनोटाइप्स कितने बनेंगे? अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा 6। तो neet में आपको क्वेश्चन पूछेंगे, नंबर ऑफ अलील्स देंगे, आपको नंबर ऑफ जीनोटाइप्स निकालना है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगाइए और आंसर डिराइव कर सकते हैं। मल्टीपल अलील्स का सबसे पहला एग्जाम्पल है ABO blood group system, और इस पूरे सिस्टम को हमने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था अपने लास्ट वीडियो को डोमिनेंस वाले के अंदर। आपको इस वीडियो के जस्ट ऊपर एक लिंक नज़र आ रहा होगा, ये लिंक है हमारे को डोमिनेंस वाले वीडियो का, तो आप इसे ज़रूर देखें। ब्लड ग्रुप वापस बता देता हूँ मैं आपको, 3 अलील्स से कंट्रोल होता है, IA IB जो दोनों डोमिनेंट है और IO जो है रेसेसिव। बाकी डिटेल्स आप लास्ट वीडियो में देखिए, आपको वहाँ पर मिल जाएगी। हम लोग multiple alleles का सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं, रैबिट्स के अंदर उनके कोट का कलर। इस केस में अगर हम देखें तो आपको रैबिट में 4 डिफरेंट डिफरेंट कोट्स कलर दिखाई देंगे और इनको कंट्रोल करने के लिए टोटल 4 अलील्स पॉसिबल, 4 अलील्स होते हैं। क्वेश्चन आएगा अगर आपके पास कि अगर 4 अलील्स किसी पर्टिकुलर करेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो कितने जीनोटाइप्स बन सकते हैं। तो यहाँ पर सॉल्व वही फॉर्मूले से करना है आपको, n की वैल्यू ले लीजिएगा 4 और सॉल्व करके देखिएगा आपका आंसर आएगा 10। अगर किसी को इसमें किसी तरह की प्रॉब्लम है या किसी का आंसर 10 नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, हम आपको एक्सप्लेन करेंगे कि ये कैसे हुआ। इतना ही है multiple alleles, इससे ज़्यादा डिटेल में जाने से कोई फायदा नहीं। neet और एम्स का लेवल इससे ऊपर नहीं जाएगा। तो हमने इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखा, को डोमिनेंस देखा, फिर देखा हमने multiple alleles, और चौथा जो एग्जाम्पल है इंट्राजेनिक इंटरेक्शंस का वो है आपका lethal genes. लीथल मतलब क्या होता है? लीथल का मतलब होता है जानलेवा, यानी कि जो डेथ कॉज कर सके। तो lethal genes जैसा कि नाम बता रहा है कि ये डेथ कॉज कर सकता है। तो lethal genes के बारे में समझिए, ये एक ऐसा जीन है जो जब होमोजाइगस कंडीशन में प्रेजेंट होगा तब ये इंडिविजुअल की डेथ कॉज कर सकता है। ध्यान रखिएगा, lethal genes तभी एक्सप्रेस होते हैं जब वो होमोजाइगस हो। अगर वो होमोजाइगस नहीं है तो वो अपना लिथेलिटी शो नहीं करेगा और इंडिविजुअल की डेथ कॉज नहीं कर सकता। तो इस कंसेप्ट को अच्छे से याद कर लीजिएगा कि lethal genes तभी काम करेंगे जब वो कैसे हो, होमोजाइगस। lethal genes डोमिनेंट भी हो सकता है और रेसेसिव भी हो सकता है, लेकिन ये हमेशा रहता है मोस्टली, हमेशा नहीं कहूंगा, लेकिन ये मोस्टली कैसा रहता है, रेसेसिव। देखिए चाहे ये डोमिनेंट हो या रेसेसिव हो, यह तभी एक्सप्रेस होगा जब ये कैसा हो, होमोजाइगस। यहाँ पर बहुत से लोग गलती क्या करते हैं कि जब उनको कहा जाता है कि लीथल जीन डोमिनेंट है तब वो उसको हेटेरोजाइगस कंडीशन में भी एक्सप्रेस करवा देते हैं, पर ऐसा करना गलत है। अपना कंडीशन क्या है कि होमोजाइगस कंडीशन होने पर ही lethal genes एक्सप्रेस होंगे, अदरवाइज इनका एक्सप्रेशन पॉसिबल नहीं होगा। इसकी डिस्कवरी की थी एल क्यूनॉट ने माउस के कोट कलर में। आइए एग्जांपल्स देखते हैं हम लोग। ये सेम एग्जांपल है एल क्यूनॉट ने जिसकी डिस्कवरी की थी coat colour of mice. यहाँ पर आपको इन दो चूहों के अलग अलग कलर दिखाई दे रहे होंगे, एक येलो और दूसरा ब्राउन। देखिए येलो जो रहता है वो डोमिनेंट है और ब्राउन जो है वो रेसेसिव है, इसलिए हमने येलो को कैपिटल वाई और ब्राउन को स्मॉल वाई से रिप्रेजेंट किया है।
यहाँ जो कैपिटल वाई वाला जीन है, यानी जो येलो बॉडी कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल वाला जो जीन है वो होता है लीथल, और वो अपने आप को कब एक्सप्रेस करेगा, जब वो कैसा हो, होमोजाइगस, यानी कैपिटल वाई और कैपिटल वाई। जब भी माउस के अंदर कैपिटल वाई और कैपिटल वाई वाली कंडीशन डेवलप होगी तो ऐसा माउस अपने एम्ब्रियो की स्टेज में ही डेड हो जाएगा, वो कभी भी बर्थ नहीं लेता। इसलिए आपको माउस के पॉपुलेशंस में कभी भी होमोजाइगस येलो देखने को नहीं मिलेगा। जो आपको येलो कलर देखने को मिलेगा वो मिलेगा आपको हेटेरोजाइगस येलो। यहाँ पर जो बहुत से लोगों ने अपना कंसेप्ट गलत याद किया हुआ है, वो उन्होंने ये याद किया हुआ है कि येलो कलर लीथल है इसलिए आपको येलो माउस देखने को नहीं मिलता, बट ऐसा नहीं है। lethal genes तभी एक्सप्रेस होंगे जब आपकी कंडीशन कैसी होगी, होमोजाइगस, यानी आपको माउस के पॉपुलेशन में जो येलो कलर का माउस दिख रहा है वो हेटेरोजाइगस येलो होगा, होमोजाइगस येलो नहीं हो सकता, क्योंकि होमोजाइगस येलो अपने एम्ब्रियोनल स्टेज में ही डेड हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। हम लोग coat colour of mice में ही एक हेटेरोजाइगस येलो जो माउस है उसका क्रॉस करवाते हैं हेटेरोजाइगस येलो के साथ में। देखिए हम होमोजाइगस येलो माउस का क्रॉस नहीं करवा सकते क्योंकि वो बर्थ ही नहीं लेता, वो एम्ब्रियोनल स्टेज में ही उसकी डेथ हो जाएगी। तो हेटेरोजाइगस येलो का जब मैं क्रॉस करवाता हूँ हेटेरोजाइगस येलो के साथ में, तो नॉर्मल जेनेटिक प्रोसेस आपको अच्छे से पता होते हैं। एक हमने पनेट स्क्वायर ड्रॉ किया और हमने गैमेट्स को प्लेस किया। तो इस तरह से जब हमने गैमेट्स प्लेस किए तो जो सबसे पहले कंडीशन बनेगी वो बनेगी आपकी कैपिटल वाई और कैपिटल वाई। तो यहाँ पर देखिए आप कि जब ये कंडीशन आएगी कैपिटल वाई और कैपिटल वाई, तब इस कंडीशन में आपको लिथेलिटी प्रोड्यूस होगा और इस माउस की क्या हो जाएगी, डेथ। क्यों? क्योंकि lethal genes कब एक्सप्रेस होते हैं, जब वो होमोजाइगस होते हैं। अगर हम आगे बढ़ें, capital Y small Y heterozygous condition है तो इसकी डेथ नहीं होगी, capital Y small Y heterozygous death नहीं होगी, और स्मॉल वाई स्मॉल वाई यानी यहाँ पर कैपिटल वाई तो है ही नहीं, तो यहाँ पर भी डेथ के चांसेस नहीं है। तो जब आपसे इसका रेशियो पूछा जाएगा तो इन रेशियोज में हम कैपिटल वाई कैपिटल वाई या होमोजाइगस येलो को कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि इस पॉपुलेशन में आपको ऐसा देखने को मिलेगा ही नहीं। इसलिए हमारा रेशियो 1:2:1 की जगह पर क्या मिलेगा आपको, 2:1। हम Y capital Y capital Y या फिर होमोजाइगस येलो को कंसिडर नहीं कर रहे। और येलो is to brown का रेशियो क्या आएगा, 2:1। यहाँ पर ध्यान रखिएगा येलो हेटेरोजाइगस येलो है, होमोजाइगस येलो नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग lethal genes का सेकंड एग्जांपल देखें अगर, तो वो है अपना snapdragon या एंटीरिनम मेजस। इस प्लांट का नाम हम पहले भी सुन चुके हैं, स्नैपड्रैगन या एंटीरिनम मेजस कहाँ सुना है हमने, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में हमने इनके फ्लावर कलर की बारे में बात की थी। इसकी डिस्कवरी की थी ई बॉर ने। यह पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने बॉटनी के अंदर यानी प्लांट्स के अंदर lethal genes की डिस्कवरी की थी। स्नैपड्रैगन में हम लोग अगर लीव्स की बात करें तो अपने को दो तरह के प्लांट्स मिलते हैं, एक गोल्डन लीव्स वाले और एक ग्रीन लीव्स वाले। गोल्डन लीव्स डोमिनेंट कैरेक्टर है, ग्रीन लीव्स रिसेसिव कैरेक्टर है, इसलिए गोल्डन लीव्स को हम लेंगे कैपिटल जी और ग्रीन लीव्स को लेंगे हम लोग स्मॉल जी। यहाँ पर जो लीथल जीन है वो है आपका कैपिटल जी यानी गोल्डन लीव्स वाला, और ये कब एक्सप्रेस होगा? जब ये कैपिटल जी कैपिटल जी यानी कि अपनी होमोजाइगस कंडीशन में हो। इसलिए आपको इनकी पॉपुलेशन में कभी भी होमोजाइगस गोल्डन लीव्स देखने को नहीं मिलेगा। आपको जो मिलेगा वो मिलेगा आपको हेटेरोजाइगस गोल्डन लीव्स। एक बार क्रॉस करवाते हैं अगर हम लोग हेटेरोजाइगस गोल्डन का हेटेरोजाइगस गोल्डन के साथ में, यानी capital G small g capital G small g, बिल्कुल same Punnett square gamete placement वगैरह जब हमने किया तो जो सबसे पहला केस बना कैपिटल जी कैपिटल जी, वो लीथल जीन प्रोड्यूस करेगा और ऐसे केस में इस प्लांट की क्या हो जाएगी? डेथ। और आपको कभी भी पॉपुलेशन में एक होमोजाइगस गोल्डन लीव्स वाला प्लांट देखने को नहीं मिलेगा। ratios वही रहेंगे जो हमको माउस के केस में मिले थे, 2:1। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट जो अपना इंट्राजेनिक इंटरेक्शन है वो है pleiotropy. देखिए नॉर्मली जब हम बात करते हैं तो एक जीन एक करेक्टर को कंट्रोल करता है, लेकिन pleiotropy एक ऐसी कंडीशन है जिसमें एक जीन मल्टीपल करेक्टर्स या मल्टीपल फिनोटाइप्स को रिप्रेजेंट करेगा। नॉर्मली एक जीन एक करेक्टर, लेकिन pleiotropy में एक जीन मल्टीपल करेक्टर्स या फिनोटाइप्स को रिप्रेजेंट करता है। बहुत ज्यादा डिटेल में यह टॉपिक्स अपने कोर्स में नहीं है, neet के लेवल पे नहीं है, हम लोग केवल एग्जाम्पल्स देखेंगे। सबसे पहला एग्जाम्पल है इसका पी प्लांट। पी प्लांट में अगर हम देखें तो एक सिंगल जीन कंट्रोल करता है सबसे पहले सीड के कोट का कलर, उसके अलावा सेम जीन डिसाइड करेगा उसके फ्लावर का कलर, और सेम जीन ये भी डिसाइड करेगा कि उसके लीफ के एक्सिल में रेड स्पॉट मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये देखिए आपको यहाँ पर लीफ के एक्सिल में एक रेड कलर का स्पॉट दिख रहा होगा, तो ये रेड कलर का स्पॉट, फ्लावर का कलर और सीड के कोट का कलर, ये तीनों के तीनों कौन कंट्रोल करता है? एक सिंगल जीन। तो ये बहुत बढ़िया एग्जाम्पल हुआ किसका? pleiotropy का। सेकंड एग्जाम्पल देखें अगर हम तो sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia, यहाँ देखो आप अच्छे से, सिकल सेल एनीमिया जिसमें एक जीन होता है HbS, S represents sickle. तो जब ये HbS present होता है किसी भी इंडिविजुअल में तो सबसे पहले तो यह कॉज करता है हीमोलाइटिक एनीमिया। क्या होता है हीमोलाइटिक एनीमिया? देखिए एनीमिया का मतलब होता है क्या? हीमोग्लोबिन डेफिशिएंसी या फिर RBCs की डेफिशिएंसी। और वर्ड यूज कर रहा हूं मैं haemolytic anaemia, haemolysis, haemo means blood और RBCs, और लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन, यानी RBCs का ब्रेकडाउन। एक ऐसा एनीमिया जो जिसका कॉज RBCs का प्रीमेच्योर ब्रेकडाउन है उसको हम कहते हैं हीमोलाइटिक एनीमिया। और अपने को अच्छे से पता है कि सिकल सेल एनीमिया में आरबीसीज की डेथ हो जाती है, हीमोलाइसिस हो जाता है, जिसकी वजह से एनीमिया होता है। इसलिए याद रखिएगा sickle cell anaemia is a very good example of haemolytic anaemia. तो यस, HbS जब प्रेजेंट होगा तो हीमोलाइसिस होगा, जिसकी वजह से होता है हीमोलाइटिक एनीमिया। आप इस पिक्चर को देखिए, इसमें क्लियर आरबीसीज का ब्रेकडाउन शो कर रखा है। HbS इसके अलावा जब प्रेजेंट होता है तो हीमोलाइसिस करने के अलावा हमें अच्छे से पता है कि प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम के अगेंस्ट यह एक रेजिस्टेंस शो करता है, यानी एक सिंगल HbS resistance भी प्रोवाइड कर रहा है मैलिग्नेंट मलेरिया के अगेंस्ट और हीमोलाइटिक एनीमिया भी कॉज कर रहा है, इसलिए यह बहुत अच्छा एग्जाम्पल है pleiotropy का। यहाँ पर हम लोग जाते जाते एक बार pleiotropy और polygenic inheritance को अगर साथ में कंपेयर करें तो देखिए आप, जब एक जीन मल्टीपल कैरेक्टर्स को कंट्रोल करता है तो इसको हम कहते हैं pleiotropy. इसके ऑपोजिट जब मल्टीपल जीन्स एक सिंगल कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं तब इसे हम कहते हैं polygenic inheritance. कंफ्यूज करेगा ये आपको, यहाँ पे आपको कंफ्यूजन होगा, लेकिन बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आप नाम देखिए, पॉली, पॉली का मतलब क्या हो गया? मल्टीपल, और जीनिक मतलब जीन्स, यानी एक ऐसा इनहेरिटेंस जिसमें मल्टीपल जीन्स इन्वॉल्व हो उसको आप कहते हो polygenic inheritance. यानी मल्टीपल जीन्स एक सिंगल कैरेक्टर तो polygenic inheritance, और वन जीन मल्टीपल कैरेक्टर्स तो pleiotropy. बाकी के जो genic interactions है यानी कि एपिस्टेसिस और कॉम्प्लीमेंट्री जीन्स, वो हम लोग हमारे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नए वीडियोस के बारे में हम लोग नोटिफाई कर सकें। Thank you very much and keep working hard.